एक पिता और पुत्र गोडे पर सवार होकर जा रहे थे दनों को आगे कोई नगर मिला नगर में लोग थे लोगों ने कहा देखिए कैसे निर्दाई लोग हैं अरे एक गोडा जिनके पास हैं और दो दो हट्टे कट्टे पुरुस एक गोडे पर बैठे हुए हैं इनकी अंदर जरावी दया नहीं है बेटा ने कहा पिता जी आप इस गोडे पर बैठ जाईए और मैं थोड़ा पैदल पैदल चलता हूँ पिता गोडे पर बैठ कर चलने लगा अब पुत्र पैदल पैदल चलने लगा आगे फिर कोई नगर मिला नगर के लोगों ने देखा कि देखिए कल्यूक का प्रताब एक पिता में दया नहीं एक छोटा सा बालग पैदल चलता है हट्टा कट्टा पिता गोडे पर बैठ कर चलता है पिता जी ने कहा पुत्र आप ही इस गोडे पर बैठ जाएए मैं पैदल चलता हूँ अब पिता पैदल चलने लगे फिर आगे लोग मिले कि अब पक्का कल्यूग आ चुका है बेठा गोडे पर बैठा है और बाप पैदल पैदल चलता है दोनों ने बिचार में मर्स किया हम दोनों को पैदल ही चलना चाहिए अब दोनों लोग फिर पैदल पैदल चलने लगे आगे नगर में कुछ लोग मिले लोगों ने कहा देखिए हमने मूर्ग तो संसार में बहुत देखे लेकिन इनके जैसा नहीं देखा अरे गोड़ा जिनके पास है और फिर भी बाप बेटे पैदल चले जा रहे हैं प्रिये सजनो समझना ये संसार भी ऐसाई है आप कुछ भी करोगे उसमें कुछ ने कुछ आपकी कमिया ये संसार खोजेगा लेकिन आपको संसार में नहीं फसना है आपको केवल गोविंद के उस नाम में गोविंद के रूप में खोना है वो अभिनाशी भ्रह्म में वो परमपिता परमात्मा वो जगत का नियता वो जगदी स्वर्थ इस संसार में खोजने से नहीं अपितु उसके नाम में खोजाने से आपको प्राप्त होगा